एक गाँव में एक Garib Brahman रहता था। प्रतिदिन वह पीपल को सींचता था। एक दिन उसकी पूजा से प्रसन्न होकर माँ लक्ष्मी कन्या का रूप बनाकर पीपल से निकलकर आई और ब्राह्मण से बोली कि पिताजी, मैं आपकी कन्या हूँ, आपके साथ चलूँगी। उस ब्राह्मण के पहले ही छह लड़कियाँ थी, इसीलिए वह कुछ नहीं बोला और वापस अपने घर आ गया। अब ये ब्राह्मण के साथ रोज होने लगा। वह लड़की पीपल से निकलकर हर रोज यही बात कहती कि पिताजी, मैं आपके साथ चलूँगी। वह ब्राह्मण इस बात से बहुत चिंतित रहने लगा। एक दिन ब्राह्मणी बोली कि मैं आपकी इतनी सेवा करती हूँ, फिर भी आप कमज़ोर होते जा रहे हो।